दोस्तों, अगर आप एक Mobile Phone लेने का सोच रहे हैं तो उसमें one of the most important component होता है उसका प्रोसेसर। और कई लोगों के दिमाग में कंफ्यूजन होता है कि कौन सा प्रोसेसर किस प्राइस रेंज में मिले, वो वैल्यू फॉर मनी बना सकता है। और आज इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात कर रहे हैं कि आप लोगों को एक स्मार्टफोन प्रोसेसर कैसा चूज करना चाहिए अपने नेक्स्ट स्मार्टफोन परचेज के लिए। तो बिना किसी तरह की वीडियो को शुरू करते हो, सबसे पहले जिसकी बारे में बात करने वाले हैं, जिस प्राइस सेगमेंट पे, वो है हमारा बजट, यानी कि अंडर टेन थाउजेंड रुपीज। और दस हजार रुपए अगर आपका बजट है और अगर आपको एक अच्छा फोन यहाँ पे खरीद रहे हो तो उसके अंदर आप मेक श्योर कीजिए कि Snapdragon का प्रोसेसर आता है फोर जेन टू या फिर फोर एस जेन टू, तो उसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। फोर एस जेन टू के बहुत ही लिमिटेड फोन है, लेकिन प्रॉब्लम इधर यहाँ पर ये कि यहाँ पे आपको एयरटेल के फाइव जी का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता और इस वजह से फोर जेन टू वाला फोन दस हजार रुपए में एक सॉलिड बाय हो सकता है। इसके अलावा बात करें तो MediaTek Dimensity में आपको six one zero zero plus वाला प्रोसेसर देख सकते हैं और यहाँ पे Dimensity 6300 को भी देख सकते हैं, जो दस हजार रुपए के अंडर एक काफी अच्छे प्रोसेसर है जो आपको डिसेंट गेमिंग करनी है, डे टू डे टास्क करना है और फाइव जी कैपेबिलिटीज बहुत अच्छे तरीके से प्रोवाइड कर सकते हैं। इवन नए प्रोसेसर में बात करें तो यहाँ पे लावा जैसी कंपनी आठ हजार रुपए में सिक्सटी फोर हंड्रेड जैसा प्रोसेसर लेकर आ गई MediaTek Dimensity की तरफ से, जिसके अंदर आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस का कॉम्बिनेशन मिल रहा है। तो देखा जाए तो अंडर टेन थाउजेंड में ऑप्शंस काफी कम है, लेकिन हाँ इन कुछ प्रोसेसर को आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आपको एक अच्छी वैल्यू यहाँ पर दे देंगे। इसके अलावा देखा तो एक प्रोसेसर कंपनी यहाँ पे थोड़ी सी फेमस है जिसे हम UNISOC कहते हैं। और UNISOC की बात यह कि दस हजार रुपए से नीचे के ही इसके जो फोन्स होते हैं वहीं तक ही सीमित है, दस हजार रुपए के ऊपर कोई जाने की जरूरत नहीं है। अंडर टेन थाउजेंड रुपीज के ही फोन्स के लिए थोड़ा ठीक ठाक है, तो हाँ वैसे देख सकते हैं, लेकिन MediaTek या Snapdragon पे जाएंगे तो बेटर चॉइस रहेगी। उसके बाद UNISOC एक सेकेंडरी ऑप्शन यहाँ पर हो सकता है। लेकिन अगर हम बात करें दस हजार से लेकर पंद्रह हजार रुपए के सेगमेंट में तो चीजें काफी ज्यादा तेजी से बदल जाती है। मल्टीपल स्मार्टफोन ब्रांड्स है, मल्टीपल प्रोसेसर्स आते हैं, तो इस प्राइस रेंज के अंदर कौन कौन से अच्छे प्रोसेसर देखने को मिल सकते हैं? वेल, सबसे पहले तो बात करें दस हजार रुपए के सेगमेंट में एक नया प्रोसेसर है MediaTek Dimensity seven zero six zero, जो लगभग दस हजार रुपए के फोन में आपको देखने को मिल जाता है और ये एक अच्छा प्रोसेसर है। पर्टिकुलरली प्रोसेसर के अंदर जो परफॉर्मेंस रहती है वो काफी अच्छी देखने को मिलेगी। और दस से पंद्रह हजार के अंदर अगर मैं दस हजार की या ग्यारह हजार रुपए की रेंज में देखें तो ये प्रोसेसर काफी अच्छा हो सकता है। इसके बाद जिस प्रोसेसर को अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं फोर्टीन थाउजेंड फिफ्टी थाउजेंड के सेगमेंट में, वो Dimensity 7300 हो सकता है। अब इसके अलग अलग नाम आता है, कोई 7300 Ultra कहता है, कोई 7300 अल्टीमेट कहता है, लेकिन प्रोसेसर वही है और वही सेम रहता है। लेकिन एक बात है कि जो डी सेवेंटी थ्री हंड्रेड है वो एक अच्छी चिप है, पंद्रह हजार रुपए से कम के सेगमेंट के अंदर आपको एक अच्छा एक्सपीरियंस दे देगा, गेमिंग एल करा देगा और आपको ओवरऑल एक अच्छा परफॉर्मेंस फाइव जी ओरिएंटेड डिवाइस आपको देखने को मिल जाएगा Dimensity 7300 पंद्रह हजार रुपए से कम में। इसके बाद जो प्रोसेसर MediaTek के अलावा Snapdragon की तरफ से आता है वो भी एक इंटरेस्टिंग चिप है, वो है Snapdragon six S gen three. Six S gen three भी काफी सॉलिड चॉइस हो जाता है पंद्रह हजार रुपए के नीचे। कई सारे फोन्स के साथ आपको देखने को मिलता है जिसके अंदर आपको अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी और डिसेंट गेमिंग यहाँ पर करा देगा। और एक सॉलिड चॉइस हो जाता है Snapdragon की तरफ से देख रहे हो तो सिक्स एस जेन थ्री को भी आप यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं। मल्टीपल फोन है मार्केट में जिनमें प्रोसेसर आपको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा बात करें तो पंद्रह हजार से बीस हजार की रेंज में ना मल्टीपल चॉइसेस आती है, जैसे कि Snapdragon 7s Gen 2 आपको देखने को मिलता है। ये 15 से बीस हजार रुपए की रेंज के हिसाब से एक अच्छा प्रोसेसर यहाँ पर हो सकता है। अगर आप एक अच्छा फोन खरीदने की सोच रहे हो तो इसको देख सकते हो। और इससे अगर बेटर चिप के बारे में बात करें तो Snapdragon 7 Gen 3 के भी कुछ फोन यहाँ पे आपको मार्केट में देखने को मिल सकते हैं पंद्रह हजार से लेके तीस हजार रुपए के सेगमेंट में, तो उनको भी एक बार कंसिडर किया जा सकता है। इसके अलावा MediaTek में भी मल्टीपल ऑप्शन है, जिसके अंदर बात की जाए तो MediaTek की 7200 सीरीज आती है, जिसमें 7200 Pro, 7200 Ultra, Ultimate अलग अलग नाम है। लेकिन जो 7200 चिप है वो 7300 जो 15000 में थी उससे बेटर चिप रहती है और ज्यादा बेटर परफॉर्मेंस निकालती है। तो 15 से 20,000 में इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा देखा जाए तो बीस हजार रुपए के सेगमेंट तक आते आते ना आपको कुछ गेमिंग वाले चिप्स भी आने लगती हैं, जिसके अंदर बात करें तो Dimensity 8300 है, 8300 Ultra ये आपको देखने को मिलने लगेगा। इसका नेक्स्ट वर्जन भी आया है 8400 सीरीज, जो बीस हजार से लेकर पच्चीस हजार रुपए के सेगमेंट में एक सॉलिड चॉइस हो जाती है। लेकिन बीस हजार रुपए तक टॉप एंड क्लास गेमिंग करना चाहते हो तो 8300 को यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा बीस हजार से तीस हजार में तो 8400 अल्ट्रा एक अच्छी चॉइस है, लेकिन Snapdragon के काफी सॉलिड चिप्स यहाँ पे आने लगते हैं, जिसके अंदर Snapdragon 7 plus Gen 3 बहुत ही अच्छा प्रोसेसर होता है। इसके बाद जो 8s Gen 3 जिसके फोन पच्चीस हजार रुपए तक मार्केट में अवेलेबल है, इनको भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, क्योंकि पच्चीस हजार रुपए के हिसाब से कमाल की परफॉर्मेंस देगा, कमाल की गेमिंग करा देगा और फ्लैगशिप लेवल का एक्सपीरियंस दिला देगा। ये बहुत अच्छी चीज है। इसके बाद देखा तो Dimensity 8300 Ultra आया था, तो इसका भी एक सक्सेसर इस साल आ चुका है Dimensity 8350, जो आप जिसके फोन्स ऑलरेडी बीस हजार रुपए से लेकर पच्चीस हजार रुपए के सेगमेंट में मिलेंगे। और 8350 एक अच्छी चिप होती है, फोर के सिक्सटी एफ पी एस में रिकॉर्डिंग करवा रहा है, गेमिंग करवा रहा है और बीस हजार से लेकर पच्चीस हजार रुपए के सेगमेंट में एक बहुत ही सॉलिड प्रोसेसर निकल कर आता है MediaTek की तरफ से ये। इसके बाद बात करें तो Snapdragon में एक और प्रोसेसर है सेवन एस जेन थ्री, इसको भी देख सकते हैं। बीस हजार रुपए के सेगमेंट के हिसाब से ही ये प्रोसेसर ठीक है, ज्यादा हैंड गेमिंग नहीं कर सकते, लेकिन बैलेंस्ड और डे टू डे टास्क परफॉर्मेंस के लिए ये प्रोसेसर आपको देखने को मिलता है। और अगर आप 8400 सीरीज में जा रहे हैं तो लगभग आप 25 से 30 का जो सेगमेंट होता है वो यहाँ पे टच करने लगेंगे। लेकिन अगर हम बात करें तो तीस हजार रुपए के ऊपर आते आते आपको कई सारे इंटरेस्टिंग और अच्छे प्रोसेसर देखने को मिलते हैं। जिसकी बात करें लेटेस्ट में एट एस जेन फोर एक काफी सॉलिड चिप है, जिसका फोन आपको तीस हजार से पैंतीस हजार की रेंज में मिलता है। पोको आईकू दोनों ने निकाले हैं और गेमिंग करने के लिए one of the best chip होती है। अगर किसी को अच्छी और हाई एंड परफॉर्मेंस चाहिए, फ्लैगशिप लेवल का एक्सपीरियंस चाहिए तीस पैंतीस हजार में, तो एट एस जेन फोर बहुत ही अच्छी चॉइस है। इसके बाद बात करते हैं MediaTek की तरफ से भी अच्छे प्रोसेसर है, जैसे कि तीस हजार रुपए तक आपको Dimensity 9300 प्लस देखने को मिल सकता है, या फिर 9400 ई आया पैंतीस से चालीस हजार की रेंज में, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। और चालीस हजार के ऊपर अगर आप जाते हैं तो ऑब्वियसली Dimensity 9400 और जो 9400 प्लस आए आप उसे देख सकते हैं, जो MediaTek की तरफ से फ्लैगशिप रहता है। और चालीस हजार रुपए के ऊपर देखा जाए तो आपको मार्केट में Snapdragon 8 Elite भी देखने को मिल सकता है, जिसके फोन लगभग पचास हजार रुपए से यहाँ पे शुरू हो जाते हैं और स्मार्टफोन के अंदर सबसे अच्छी और टॉप एंड यहाँ पे परफॉर्मेंस यहाँ पे प्रोवाइड कर देता है। तो 8 एलीट आपका टॉप है 40 50, इसके ऊपर आपको इजीली देखने को मिल जाएगा। लेकिन बात करें तो यहाँ पे कुछ प्रोसेसर काफी इंटरेस्टिंग है, जैसे Exynos के बारे में बात नहीं करी तो देखो Exynos के जो बजट प्रोसेसर आते हैं one three eight zero, one four eight zero, ये बिल्कुल ही मीडियोकर प्रोसेसर है। पंद्रह हजार रुपए के फोन में मान लो प्रोसेसर आ रहा है तो फोन के अंदर आपको लैग और हैंग देखने को मिल सकता है और ये गेमिंग के लिए नहीं बने। हालांकि जो कोई अच्छा प्रोसेसर यहाँ पे जो निकल कर आता है तो थोड़ा बहुत ठीक है, वो है टू फोर जीरो जीरो ई, जो आपको पैंतीस चालीस हजार के सैमसंग के फोन में मिल जाएगा, क्योंकि सैमसंग वाले Exynos को यहाँ पे यूज करते हैं। और हायर एंड में ये लोग Exynos 2500 भी लेकर आ रहे हैं, जो शायद अपकमिंग जो फ्लिप आ रहा है उसके अंदर आपको देखने को मिले। लेकिन अभी भी ये प्रॉपर फ्लैगशिप और प्रीमियम ओरिएंटेड प्रोसेसर्स नहीं है। जो सबसे अच्छे प्रीमियम ओरिएंटेड प्रोसेसर है वो Snapdragon 8 Elite अभी टॉप पर आता है, उसके बाद Dimensity 9400 प्लस और 9400 का नंबर आता है, उसके बाद पुराने 9300, 9200 को भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा Snapdragon के जो काफी अच्छे प्रोसेसर जो मेरे को पर्सनली लगे वो था eight S Gen four, eight S Gen three, ये एक अच्छी चिप्स है। MediaTek में 8300, 8400 काफी अच्छी चॉइस है और जो नया 8350 आया वो काफी एक अच्छा प्रोसेसर है, इसके काफी ज्यादा फोन्स में आएगा। और हाँ, 7+ Gen 3, 7s Gen 3 ये भी काफी इंटरेस्टिंग चिप्स यहाँ पर निकल कर आते हैं। तो ओवरऑल बात करें तो ये कहानी होती है एंड्रॉइड के अंदर जो स्मार्टफोन्स होते हैं उनके अंदर बेस्ट प्रोसेसर की, कौन सा प्रोसेसर आप किस प्राइस रेंज में देख सकते हो और कहां पे सबसे ज्यादा अच्छी वैल्यू फॉर मनी बना रहा है, ये मैंने आपको बताया। आप लोगों का फेवरेट प्रोसेसर कौन सा है ये बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.